एक गाली समढ़ लोगों के लिए बड़ी मशूर है कहते हैं बहुजन समाज नहीं है भोजन समाज है यह जो भोजन समाज की गाली है यह क्या गाली है कहां से आई कैसे पड़ी क्योंकि 14 अप्रेल आ रहा है और 14 अप्रेल को फिर लाइन लगा कर भिकमंगों की तरह हात फैला कर लोग पूड़ी सबजी बाटेंगे खाएंगे तो फिर से डॉक्टर अंबेटकर के जो वनसज हैं वो भिकाजियों की तरह लाइन में खड़े हो जाएगे कहने को भंडारा कहने को बावा साब डॉक्टर अंबेटकर का जैनती दिवस है में लगाए जाएंगे कि इसका विसलेशन कर लेते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि आप भिकमंगों की उलाद हैं या राजाओं की उलाद हैं तो आपका वहवार कैसा होना चाहिए पुराने समय में इस तरह के पूरी सबजी के भंडारे या फ्री में खाने के लाइन लगा कर खाने के जो कारज हैं जो कार्रे हैं वो अगर आप प्राचीन समय में देखेंगे तो जो अनाथ लोग होते थे बूड़े मजबूर बीमार सरीर से अपंग या जो साधू संत तपस्वी इसी होते थे या जो ऐसे लोग होते थे जो कुछ नहीं कर पाते थे उनके लिए पिंड पात पिंड दान पिंड चारी का हुआ करती थी पिंड माने पिंडी पिंडी माने जो चावल का गोला बना के लोग खाते हैं उस तरह से उसको बोला जाता है ये पुराने समय की बात है पर जब बुद्ध ने भिक्कु संग बनाया और भिक्कु संग के नियम बनाए तो ये मांग के खाने वाली जो आदत थी इसको खतम कर द लोग भिक्कू को भिच्चू संस्कायत भासा में भिच्चू बोलते हैं और भिच्चू से भिच्चा बोलते हैं और भिच्चा से जो खाना उनको मिलता है उसको भिच्चा बोलते हैं भिच्चा पात्र बोलते हैं भिच्कू पात्र बोलते हैं ये सारा स्टेटेजी और सारी चीजें भिक्कों को और भिकुणियों को बदनाम करने के लिए कही गई है बनाई गई है बुद्ध ने कभी भी भिक्मंगों की तरह या मांगनों की तरह या मंगताओं की तरह कोई लाइन में लगा कर भिक्कों को खाने का आदेश या खाने का नियम नहीं दिया बिक्को बहुत पहुँचे हुए लोग होते थे, बहुत ग्यानवा लोग होते थे, बहुत सदाचार का पलन करने वाले होते थे, जो सदाचार जो सील के नियम थे, 311 भिकुनिय के लिए हैं और 227 भिकु के लिए हैं वो उसका एक एक पलन करते थे और उसमें कहीं भी नहीं था कि मांग के खाना है या मांग के खाने का कोई रिवाज या परंपरा है दरसल भिको को जब खाना दिया जाता था तो भिको उससे पहले पढ़ाया करते थे घरगर जाकर पढ़ाया करते थे और पढ़ाने के बाद में पढ़ाने के रूप में वो जो उनको भोजन जीवन जीने के लिए मिलता था और जो भूग से 20% कम खाना होता था, उसको वो तब तक सुईकार नहीं करते थे, जब तक पिंडपात कराने वाला, खाना देने वाला, उनसे तीनवार निवद ना करे यह बताती है कि आप मन से इसको दे रहे हैं जो पिंडपात होता था या जो चीज दी जाती थी भिक्कू को भिक्कू उसको टच करा के और जो बोला करते थे और उसके बदले में जो लोग बोला करते थे दान देने वाले यानि देने वाले उनके बोलने से भिक्कू को समझ मे किया हुआ दान या खाना या भोजन या पिंड़ चारी का भिक्कू नहीं ग्रण करते थे यह बहुत सम्माजने किस्टी थी के देने वाले को गुटनों के वल नीचे बैठके पहले एक याचना करनी पड़ती थी भिक्कू से तब भिक्कू उसको लेते थे और यह जो पिंड बात कराने के लिए लाइन लगा कर जाया करते थे ऐसे बहुत सारे उधारण है जब भिक्कू को भिक्कू संग को भोजन कराने के लिए लोगों में बहस हुआ करती थी लड़ाई हुआ करती थी ऐसा एक जो महिला का जिक्र भी आता है जो बुद्ध को इन्वाइट करने ग भिक्को के इस मान सम्मान से लोग उनको खाना देने के लिए लालाईत रहते थे भिक्को चले गए पर लोगों की लालसा खाना देने की खत्म नहीं हुई और लोगों ने जो भी चीवर पैन के आया जो भी भगवा रंग पैन के आया जो भी उस कलर में आया चाहे उसने ग्या कीजिए कि अज्ञानता दी हो पर उसको खाना दिया गया आज भी गाओं के अंदर कोई भगवा कलर पैन के आता है तो उसको वही चीवर का सतकार उसी चीवर की तरह उसको भोजन पिंडपात मिलता है और भिकोंने भी खाने के नियम बहुत जवर्जस थे क्योंकि बुद्ध सुखा खाना नहीं लेगा कोई अन नहीं लेगा कोई रजत नहीं लेगा कोई पैसा नहीं लेगा कोई चादी नहीं लेगा कोई जमीन नहीं लेगा कोई जाजात नहीं लेगा खाना लेंगे तो पका हुआ लेंगे तो उतना लेंगे जितना भिक्कु संग को आवशक है खा लेंगे तो खाने को mix कर देंगे किसी का खाने का अलग से identification या अलग से कोई वर्गी करन नहीं करेंगे और खाना संग में जाके खाएंगे खाना एक खटा नहीं कर सकते और दिन के बारे बज़े के बाद खाने की आउस्कता नहीं है इसलिए अगर खाना बसता है तो वह कर सकते हैं इस प्रंपरा की वैसे भिक्कु संको सारे लोग खाना खाने के लिए लाइन लगा कर खड़े रहते थे भिक्कु चले गए और खाना खलाने वाले अधिकता लोग समण हुआ करते थे एक वी उधारन नहीं है जब उस प्रंपरा आज के समय आप थाईलेंड में, चीन में, वर्मा में, स्री लंका में देख सकते हैं जहां भिक्कु उसी परंपरा का पलंग करते हैं वहाँ आज भी घुटनों के बल नीचे बैठके महिलाएं और बच्चे अपने भिक्कूओं को भिक्कू संग को खाना देते हैं और खाना लेने वाले भिक्कू और भिक्कू संगी होते हैं साधर्ण आदमी लाइन में लगके खाना नहीं खाता साधाना आदमी का कोई भी दान लेना या पिंड़त पात लेना या पिंड़त चारी का लेना वाचित है क्योंकि साधाना आदमी सब देने वाले होते हैं सिर्फ भिक्कू भिक्कू संघी या कोई लाचार है वो खाना लेने वाले होते हैं तो वहाँ नियम है, पर भारत में ये नियम बदल गया, पहले जब आठ नियमों का पालंग करते थे, जब अठ सील का पालंग करते थे, अठ मिने का पालंग करते थे, अठ मिनायक होते थे, अठ मिनायक होते थे, अठ मी के दिन दो अठ मिया पड़ती है, एक चैतर की अठ मी और एक अठमी जो सर्दियों में आती है, दस हरे के आसपास, तो उस अठमी पर भिक्वों को भोजन देने के लिए लाइन लगा कर जगे-जगे घर के आगे लोग भोजन बना के रखते थे और भिक्व आते थे और उनको सतकार के साथ में खाना भोजन पिंडपाद दिया करत और एक अठमी को और नोमी को लोगों को खाना खिलाते हैं, खाना तो दरसल वो भिक्वों के हिस्से का है, पर लोग खाते हैं, जो समर्ण पहले दानी हुआ करते थे और जो भोजन दिया करते थे, वो समर्ण अब दान दाता से मांगने वाले हो गए, उनकी हालत ऐसी हो कि वो लाइन में लगके दुतकार के साथ गाली के साथ अपमान के साथ खाने को घरन करें आज भी जो पूड़ी खलाए जाती है जो सब्जी खलाए जाती है उसमें लोग जब खिलाते हैं तो मान सम्मान के साथ सदकार के साथ नहीं खिलाते दुतकार के साथ खिलाते हैं अप साइड में या बाद में ये तरसकार है मनुस्य का ये तरसकार है जो खाने वाला है उसका और ये तरसकार खिलाने वाला करता है यानि कि वो बार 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 बताता है कि आप भिकमंगे हैं आप मेरे यहां खाने को आए हैं बेसक वो कहीं से चंदा करके लाया है पर उस समय वो अमारी हो और वो भिकारी वाला जो एहसास है वो उनको हो पुरानी प्रंपरा सम्णों की रही है कि सम्ण लोग कभी किसी का नहीं खाते थे सम्ण लोग बड़े स्वाभी माने होते थे उंचा मत्था उंची सान सम्णों की पहचान उंचा मत्था उंची सान सम्णों की पहचा समण ने हमेसा दिया ही दिया कभी लिया रही तो हर एक अपने अंगोचे में छे रोटी आठ रोटी दस रोटी बांद के रखता था हर समय कहीं आना है जाना है दो रोटी किसी और के लिए और बाकी अपने लिए रास्ते में कोई मिल जाए भूका हो तो उसके लिए दो रोट लेके आते हैं अचार के साथ में, चार खुद खाते हैं और दो उसके लिए जो भाई बाहर से आया है या जो खाना नहीं ला पाया, जो अचाना खाया है, तो खाना हमेंचा समर्संग में बचता है, समर्संग के लोग जब कभी खटे होते हैं और खाना लाने की सिती में ना हो तो दूसरे लोग उनका खाना ले आते हैं या सारे लोग अगर पूरे दिन के लिए खटे होते हैं और खाना खराब होने की सितिया नहीं ला सकते हैं तो अपने खाने का पैसा देते हैं अपने बैठने का पैसा देते हैं अपने हिस्से का पैसा देते हैं पर मुह नहीं उठाते, मांगते नहीं, भीक नहीं मांगते, भिकारी नहीं है वो उँचा मत्था, उँची सान समडों की पहचान इसको कायम रखते है इसलिए समड संग के जो नियम है बड़े गजब के है स्वाभी मानी नियम है बावा साब अमेट करके पूरे के पूरे स्वाभी मान के नियम इसके अंदर है बुद्ध के स्वाभी मान के नियम इसके अंदर है पर 14 अपरेल आती है या बुद्ध पूर्णमा आती है या जो भी आती है उसमें जो मनुवाद का सिस्टम है वो पूरी सबजी में लागू होता है कुछ लोग चंदा एकटा करते हैं लोग उसे भीक मांग के पैसा एकटा करते हैं भिकारी बन जाते हैं उसके बाद फिर वो कुछ पूरी सबजी बनाते हैं और फिर वो सारे लोगों को उसी भिकारी वाला जो एसाज जो उने किया है चंदा मांगने में उन लोगों को लाइल लगर खिलाने में करते हैं और ऐसे दुतकार लगाते हैं जैसे कुट्टे को दुतकार लगाई जाती है और लोग खाते हैं, उस सम्में उनको स्वाभी मान खतम हो जाता है, मर जाता है, इसलिए स्वाभी मान नहीं मानना चाहिए, अपना भोजन अपने आप अपने साथ रखना चाहिए, हमेसा रखना चाहिए, अपना भोजन अपना पानी आलवेज, आप बावा साब की जैनती मन के लिए आ रहे हैं तो बावा साब की जैनती में आईए और अपना खाना अपने साथ लाईए और दो रोटी एक्टर लाईए कोई और साथी उसके लिए हैं यह जो भिकारियों जैसी स्थिती है जिसको गाली पढ़ती है हमको के यह बहुजन समाज नहीं है यह बहुजन है उसका स्वाबी मान हमाले सä हूँचा है और आप उसके जबन दिन पर अपने आप को चार रोटी चार पुड्यों चार सब्चिकल आएम लाईन में लगा लागा में लगाकर बेचां आते हैं और गर्ब से कहते हैं हम जैनति मना किया है कि खाग जैनति मना किया रहें जिस किसी की रोटी खाके आप निगा नीची करते है 조erkt Xu कि आगर किसी की रोटी मुह से खाते है तो इसकी आँख नीचे हो जाती है लजा जाती है शर्म आ जाती है । फिर वह आदमी किसी काम का है नहीं रहता इसलिए काम के आदमी पे जाई है और इस जा homeless बुद्ध के खाना है खाना हमेसा अपन Dakar cuk BOB के अनुए है तो अपना स्वाभ इमान, आपका उचा मत्था, आपका उची सान, उस सम्ड़ की पचान, कैसे आपके ललाट पर और आपके चेहरे पर चाती और कैसे चलती है, यह जो भोजन समाची गाली है, इसको दूर कीजिए, और उन लोगों को जो चंदा एकट करके लाते हैं, दस लाख रुपे और एक लाख रुपे का खाना हमाँ बटवाते थे हैं, और नौ लाख रुपे जेब में रखते हैं, उनका तो धंदा है, वो तो आपको भिकारी बना के रखेंगे, अभी मैंने देखा मेरट के अंदर पैकीटों में खाना बटा, जो वहाँ भिकारीयों के तरह खाया गया कोई स्वाभी मान नहीं जबकि वहाँ लोग अपने आपको कहते हैं हम बुद्ध की संतान हैं, ये सिश्टम बंद कीजिए, समणों का जो पुराना सिश्टम है, जो पुरानी परंपरा है, अपना खाना अपना पानी हमेसा अपने साथ रखिए, और दो रोटी दो परहटे फाल तो रखिए, कहीं आना जाना हो, तो घर से बनवा के चलिए, और अगर घर से नहीं मिलते हैं, तो चार केले खरीद के खाईए, और खरीद के अगर नहीं खास खा सकते हैं, तो उस दिन भूका रहिए, और स्वाभी मान को जिंदा रखिए, जिसके स्वाभी मान जिंद 24 घंटे अपने साथ ये वाकिया हमें साथ रखिए देखिए कियसे आप करांती की तरफ आगे बढ़ते हैं संगंग नमामी संगंग नमामी